तो दोस्तो वेलकम वेक टो यूटूब चैनल दोस्तो नोर्थन आर केपिटल का IPO जिन भी इन्वेस्टर्स को अलोट वा है उनको लिस्टिंग दे वाले दिन क्या प्लानिंग करनी चाहिए उनको इस IPO को होल्ड करना चाहिए या सेल करना चाहिए जिन को यह अलोट नहीं ला की मिल वी मिला तो मैंने यह अलोट में चेक करना था लाइज बहुत सारल लोगों की इसौसँकी बढ़ी मता एक उक्सकुलोगम को नहीं मिला है उनको यह पर रिफ investigator को मंडे को राथ को आथ बजह श्राले उनके बाधित कर दिए जाले उनका पैसा उनको यहां पर तीविस तारीक को वैसे कई लोगों को ऐसे यहां है अगर आप Mongo आया तो आपका नहीं आया है तो आप सारी की capacity देट है यहां पर अगर ठीविस तारीक पे सेटारी को भी नहीं अता है तो एक सा दो और तो दिखा दिया बट उनका यहां पर payment fail हो गया उनके bank account से पैसा अभी तक यहां पर debit नहीं हुआ है तो मैं आपको बता देता हूं कि भाई जिनको रजिस्टार के उपर share मिले है उतना balance रखना automatically आपको इसे से आपर आपकी से से के पैसे काट लिए जाएंगे तो जिनको डिमेट का जिनको यहां पर रोट मिला है उनके डिमेट अकाउंट में सुबर नो बजह से पहले पहले आपके डिमेट अकाउंट में से स्क्रेडिट हो जाएंगी प्री ओप कि लेंता है आई प्यो प्राइस की तो इसके जो आई फिव प्री रखा गया था दो सो तरे स का आईप्य प्राइस था कीक्ष्टar क्रौनट घी एंपी चल लिए won 444 की चल लिए तो आगर हम इसका देखें लगबाग तो 50% से लेकर 60 के प्रीमियम पर आपको लिश्टिंग होती हुए इस IP की दिखाई देने वाली है तो लगबग अगर आपने पंदरह जार रुप इन्वेस्ट किये हैं तो आपके लगबग साथ साधे साथ अजार रुपे से अगर फाइदा हो रहा है तो मेरे इसाब से उनको यहां पर प्रॉफिट कर लेने में फाइदा है कोई दिक्कत नहीं यह लो अगर आपको लिस्टिंग वाली दिनी अच्छा खासा पचास साथ प्रॉफिट मिल दा तो प्रॉफिट पॉफिट कर लो लेकिन एक बार में पूर रुपेज से उपर होती है, 420-430 तक हो जाती है, तो इन्वेस्टर के इन कंसिडर बुकिंग पार्षिल पॉफिट इस टोग लिश्टेट है सिगने फिरिंकर पिर्मियम और 54-60% अगर 50% से लेकर 60% या उससे उपर लिस्टिंग हो जाती है, तो आप यहां पर पार्षिल प्रोफ प्रोक्स्पेक्टर कंपनी का जो ग्रोथ है लोंग तर्व के साथ से सो होल्डिंग पार्ट ऑप दा इन्वेस्टमेंट फूचर गेर इज एडवाइजल तो आप यहां पर होल्ड कर सकते हैं, अम में बात कर लेता हूं वह उन लोगों के लिए जो यहां पर अगर जो पैसा लगाते हैं ना वह यहां पर देखते हैं कंपनी को तो कंपनी को देखना जरूरी है जो लोंग टम के साथ से पैसा लगाते हैं उन सब के लिए और जिनको अलोट में नहीं मिला है उनके लिए मैं आगे बात करने वाला हूं तो जिनको अलोट में नहीं मिला है हर तरीके कस्टमर्स को जिसमें आपको हो गया micro small medium enterprises हो गया MSM enterprise हो गया micro finance MFI हो गया consumer finance हो गया vehicle finance हो गया affordable housing finance हो गया agriculture finance हो गया यानि की company ने अपने business को यहां पर completely diversify कर रखा है तो इस तरह से company का जो business है यहां पर diversified है strong consistent growth in both top and bottom lines creative niche in the financial service platform earning अगर देशित दो जाच चो विस्की दा issue एपस रिजन रिजनेबली प्राइस तो company का जो issue है वो रिजनेबली प्राइस है क्योंकि अगर हम इसको compare करते हैं इसके competitor से तो इसका जो पी निकल के आता है वो निकल के आता तेरा का पी जबकि इसका जो competitor रिजनेबल प्राइस के अंदर यह अपना IPO लेके आया है कंपनी का अगर फाइनेशल चेक आउट करते हैं तो यहाँ पर फॉफिट आप्टर टेक्स देखते कंपनी का बावीश तेवीश और चोवीश का तो company यहाँ पर growing stage के अंदर है तो company में यहाँ पर financially कोई कमी नेजर नहीं आ रही competition wise में आपर कोई कमी नेजर नहीं आ रही यानि कि सही वेलुशन को पर company IPO लेके आई है साथ में company का जो business से वह भी diversified है यानि कि long term यहाँ पर hold करने वाली company है तो अब मैं आपको बता देता हूँ बाई जो यहाँ पर जिनको अलोटमेंट मिला है जिनको इस IPO के अलोटमेंट मिला है अगर आप इसको long term अप hold करना चाहते है तो आप कम से कम आप इसको एक से लेकर तीन साल तक आप इसको hold कर सकते है तब जाकि आपका अच्छा खासा पैसा बन सकता है लेकिन long term investor के लिए भी मैं आपको बोलना चाहूंगा कि आप लगवाग 20% या 40% के आसवास अपन profit booking कर ले और 60% amount को आप long term के साफ साफ इसमें hold कर सकते है अगर यहां पर listing जो है according to our expectation नहीं होती है 400-420 पर नहीं होती है तो long term investor जो है यहां पर company के अंदर potential देखते वे growth potential को देखते वे इसके unique business model को देखते वे अपने financial sector के अंदर leader को leadership को देखते वे आप इसके अंदर long term बने रह सकते हैं यहां पर आपको जल्दी बाजी नहीं करनी है चार सुरुपे के अगर नीचे listing होती है तो आपको यहां पर panic package जल्दी बाजी के अंदर selling नहीं करनी है फिर आपको यहां पर long term के साफ सापको इसको hold करना होगा जिनको अलोट में नहीं मिला है वो इनको cash strategy पर follow करनी चाहिए तो जिनको अलोट में नहीं मिला है अगर यहां पर इसकी listing जैसक मैं आपको बताए कि 400 रुपे से कम level के उपर हो जाती है साड़े 300 रुपे के आसपास अगर आपको मिल जाता है 380 रुपे के आसपास मिल जाता है चार सुरुपे का आसपास मिल जाता है आ है लोग इंडियन थोरी भ्य। जाता है जैरुप जोड़े करने वाद करने यह कंपणी है साथ में यहां पर इसकी लिस्टिंग होने वादी इस चvisorविशप्र को मैं सुभे आठ बजए आप लोगों के लिए लाइव आ जाओंगा लाइव आके में प्री open market open कर लूँगा price का क्या train रहने वाला है price उपड़ जाएगी या price नीचे जाएगी क्या volume रहने वाला है क्योंकि volume decide करेगा कि इसकी price उपड़ जाएगी नीचे जाएगी तो सुबह आठ बजे में इस 24 तारीक को आपको प्री ओपर मार्केट में मिल जाऊँगा साथ में लिस्टिंग तक आपके लिस्टिंग होने के बाद लगबग 12 बजे तक आप लोगों के में साथ में रहूँगा तो कोई भी प्रोब्लम आती है लिस्टिंग मैं आपकी वहाँ पर हेल्प करने के लिए रेडी हूँ तो 24 तारीक को मिलते हैं सुबह आठ वजे लाइव आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन को प्रेस कर लो मिलते हैं इसकी लिस्टिंग पर बेस्ट आप लग